C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का अठारहवां सबक।
सबक 18 Hawai Kile ड्रामा ड्रामा निगार शौकत थानवी सफ़ा नंबर 111।
मुंशी जी की बीवी चूल्हा फूक रही थी।
ओहो, गीली लकड़ियाँ उठाकर दे दी, जैसे खैरात में ही तो दी हैं।
दरवाज़ा खुलता है और मुंशी जी आते हैं। <coughs> अरे भाई कहाँ गई? लाहौल विला कुवत, वही हांडी चूल्हा। अरे छोड़ो भी उसे। अरे मैं पूछता हूँ कोई तार तो नहीं आया?
तार? कैसा तार?
यानी मालूम भी है आज सात तारीख है। अरे आज ही तो तार आएगा उस लॉटरी का। वो टिकट भी रख लिया है संभाल के। पहले तो वो मुझे निकाल कर दे दो।
टिकट निकाले देती हूँ, मगर हांडी में देर हो जाएगी और नसीम स्कूल से आकर मेरा सर खाएगा।
अरे जाओ जाओ तुम टिकट निकालो बस। दरवाजे पर दस्तक होती है। अरे कौन है भाई? मैं हूँ सलीम। अरे तो आ जाओ तुमसे छुपता कौन है भाई? आदाब अर्ज़। <laughs> जीते रहो जीते रहो। कहो खैरियत है वतन और बच्चे सब अच्छे हैं?
सफ़ा नंबर 112।
जी हाँ सब अच्छे हैं। बीवी को नज़ला है बड़ा बच्चा बुखार में मुब्तला है और छोटे की चेचक निकल आई है। खैर खैर बहरहाल खैरियत है। रास्ते में तार घर का कोई आदमी तो लाल बाइसिकल पर नज़र नहीं आया ना? नहीं तो? क्यों? खैरियत तो है। <laughs> एक तार का इंतज़ार है। मियाँ ये तुमने जर्द बाग के चौराहे के करीब लाल रंग की दो मंजिला कोठी देखी है जिसके सामने जरा बाग वगैरह लगा हुआ है। मेरा मतलब ये है कि चमन। जी हाँ वो कोठी जो आजकल बिक रही है। हाँ हाँ और क्या मेरा ख्याल है ले लूँ पड़ी रहेगी।
बीवी आती है।
आदाब भाभी।
जीते रहो, अच्छे तो हो। अब, ये लो टिकट संभालो।
हाँ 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 यही है। हाँ तो मियाँ सलीम वैसे तो बुरी नहीं है। वो उसके चालीस हज़ार मांगते हैं और ख्याल है कि पैंतीस तक दे देंगे।
क्या चीज़?
भाई आज एक कोठी देखी है, अच्छी खासी है, बजाय इसके कि ज़मीन खरीदी जाए, फिर उस पर इमारत बने, चमन लगाया जाए और इस किस्म के बहुत से दर्दसर मोल लिए जाएँ। अब मेरे ख्याल में तो अगर ये कोठी मिल जाए तो सबसे अच्छा। अभी नई है, आ, शायद दस बरस की होगी।
हम्म तो कौन ले रहा है वो कोठी?
ओहो, फिर वही। अरे साहब, मेरा ही इरादा है, और कौन लेता? और मियाँ सलीम, जानते हो, वहां मोटर रखने की भी जगह है।
सफ़ा नंबर 113। हम्म, मुझे ये शेख चिल्लियों की सी बातें अच्छी नहीं लगती।
हैं? शेख चिल्लियों की सी बातें? अरे तुम बेवकूफ हो, जब उस कोठी में जाकर बैठोगी रानी बनकर तो उस वक्त पूछूंगा मिजाज शरीफ तुम्हारे। हाँ, आखिर मालूम तो हो कि किस्सा क्या है, यानी क्या आप वाकई खरीद रहे हैं कोठी?
हम्म। अरे सलीम, जरा इनसे पहले ये पूछो कि रुपया कहाँ है?
ओहो, तुम फिर वही। अरे रुपये की क्या बात है यहाँ, मगर मैं पूछता हूँ कि अगर इस वक्त एकदम से छप्पर फट जाए तो आखिर क्या होगा?
हम्म?
<laughs> हम तो अपना इंतजाम पहले से कर रखे हैं। आखिर ये मुअम्मा क्या है, मैं तो खुद हैरान हूँ।
अच्छा, तुम ख्याली पुलाव पकाते जाओ, मगर मैं तो हांडी देखूं।
अरे जाओ जाओ, मेरा क्या है, मगर बाद में तुम ही कहोगी कि किसी सलाह मशवरा में शरीक नहीं किया। मैं तो कहता था कि तुम भी चलकर कोठी देख लेती, मगर खैर अब कल परसों तक मोटर में चलकर देख लेना।
मोटर पर नहीं, हवाई जहाज पर।
आ, क्या मानी? यानी तुम गलत समझती हो? आखिर मैं क्या घास खा गया हूं जो मोटर कंपनियों की फहरिस्त बटोरता फिरूं? मियाँ सलीम, मेरे नजदीक तो मोटर की खूबी यह है कि तेल कम खर्च हो और उसका हर पुर्जा आसानी से मिल सके। मगर मैंने तय किया है कि मैं एक छोटी सी गाड़ी रखूंगा रोजमर्रा के लिए, और एक जरा कीमती और बड़ी भी होनी चाहिए। यानी ये सचमुच की सड़कों पर चलने वाली मोटर। अब भैया अजीब अहमक हो तुम भी, हैं? और नहीं तो क्या, कूकदार बच्चों का खिलौना। अब मगर मेरी अकल हैरान है कि आज यहाँ ये कैसी बातें हो रही हैं। आखिर किस्सा क्या है, कुछ मालूम भी तो हो।
तुम्हारे भैया कहीं डाका डालने वाले हैं शायद।
ओह, फिर वही, तुम तो चुप ही रहो। अरे साहब, मैं पूछता हूं कि ये क्या नामुमकिन है?
सफ़ा नंबर 114।
मगर आज आपको ये ख्याल कैसे आया? बैठे बिठाए आखिर ये बड़े आदमियों की सी बातें बिला वजह तो नहीं हो सकती। भाई बात यह है कि अब की बार मैंने भी लॉटरी का टिकट लिया है। लॉटरी का टिकट? <laughs> हैं? यानी तुम भी हंस रहे हो? खुदा करे अभी थोड़ी देर में मुझको तुम देवर भाभी पर हंसना पड़े। यानी मेरी समझ में नहीं आता कि आखिर इसमें हंसने और मजाक करने की कौन सी बात है। भाई साहब, हंसने की वजह यह है कि सब कुछ हवाई मंसूबे हैं गोया। मियाँ, दुनिया उम्मीद पर कायम है। तुम चले हो वहां से हवाई मंसूबे लेकर, और जो इसी बहाने से मेरी किस्मत में दौलत लिखी हो तो?
भाई साहब, खुदा करे अब के आपको ही इनाम मिले, मगर लॉटरी के इनाम की उम्मीद पर इस तरह का इंतज़ाम करते हुए मैंने आपको ही देखा है। हैं? इंतज़ाम? तो आखिर मैंने कौन सा इंतज़ाम किया है? यही ना कि कोठी अपनी नज़र में है और मोटर के लिए फैसला कर लिया है, ताकि ऐन वक्त पर कम से कम ये ना हो कि कोठी की जगह जल्दी में ज़मीन खरीदी जाए और मोटर की जगह पानी छिड़कने की गाड़ी।
सफ़ा नंबर 115।
हाँ, खुदा करे इनाम मिल जाए, सभी के दिन फिर जाएँगे। अरे दिन फिर जाएँगे? यकीन जानो कि मैं तो तुम्हारी तरफ़ से इस्तीफा लिख चुका हूँ। ये देखो बस्ते में, कहाँ गया बस्ता? आ, हाँ ये देखो, मेरा और तुम्हारा इस्तीफा लिखा रखा है। आ, देखो ये रहा। आपका इस्तीफा तो ठीक है, मगर मेरा है? <laughs> क्या खूब, क्या खूब। <laughs> यानी अब दुनिया को मुझ पर हंसवाओगे भी हैं कि लखपति का भाई चालीस रुपल्ली की नौकरी करे। <laughs> तुम जायदाद का काम देखना, दो गाँव और एक बाग पहले से तजवीज़ कर रखा है। इसके अलावा और जायदाद भी तो आखिर खरीदी जाएगी। अब तो भाभी को बुला लीजिए ना, उनको तो शायद किसी बात की खबर नहीं। अब, <laughs> अरे साहब, मैंने कहा सुनती हो?
हाँ हाँ सुन रही हूँ। क्या है? नसीम को खाना खिला रही थी। कहो, क्या कहते हो? वही मुई जटें उड़ रही होंगी।
<laughs> देखा भी है सलीम तुमने, इसीलिए नहीं बुलाता था। भाभी बैठ जाइए ना, भाईजान ने तो दो गाँव और बाग भी तजवीज़ कर रखा है और हम दोनों के इस्तीफे तैयार हैं।
तो फिर इनके पास तार आ चुका होगा, ये बन रहे हैं।
अरे तार आ चुका होता तो मैं इस कबाड़ खाने में इस तरह बैठा होता। लाहौल विला कुव्वत, हर चीज अजीब है इस घर की। ये घड़ौची मुलायजा हो, मालूम होता है कि पुरानी वज़े काहिल रखा हुआ है। ये चारपाइयाँ हैं जिन पर हम लोग सोते हैं। अरे मैं तो बाग के मालिक के लिए भी इस किस्म की चारपाइयाँ मुनासिब नहीं समझता। ये देखिए मियाँ सलीम, ये बेगम साहिबा के कपड़े, मालूम होता है कि जैसे घोसन।
सफ़ा नंबर 116। आए खूब याद दिलाया, वो घोसन मुई मेरी नाक में दम किए हुए है। कह गई है कि जब तक पिछले महीने का हिसाब पूरा नहीं हो जाएगा, एक कतरा भी दूध का ना देगी।
<laughs> यही सब तकाजा करने वाले कल इस बात पर फख्र करेंगे कि एक लखपति भी इनका मकरूज था।
तो अब तुम ही उनको आकर समझाना, रोज आकर मेरा दिमाग खाली करते हैं। कुंडी खड़खड़ाने की आवाज, तार वाला आवाज देता है।
तार ले जाइए। <laughs> तार, अरे सुनती हो, तार आ गया तार। <laughs> अरे मियाँ सलीम, तार आ गया, तार आ गया, मैं जा रहा हूँ तार लेने। <laughs> <laughs> तार आ गया भाई। <laughs> हैं? ये तो वाकई तार है। तार यानी वाकई तार।
वाह रे तेरी शान, तूने दिन पलट दिए।
भाई एक रुपया है क्या? मगर तुम्हारे पास कहाँ होगा? मियाँ सलीम, एक रुपया हो तो जरा तार वाले को दे आओ।
आए देखो इनाम कितना निकला है, बिस्मिल्लाह करके खोलना तार। वाह रे तेरी शान।
<laughs> भाई तुम्हारे हाथ मुबारक हैं, तुम ही खोलो। <laughs> मेरे हाथ तो इस वक्त कांप रहे हैं। दस्तखत करने की जगह लिख गया था लखपति। क्या कहा? लखपति लिख गए थे? <laughs> तो भाई साहब गलती क्या लिखा आपने? अरे भाई तो इसे खोलो ना जल्दी से। <laughs>
ऐ तो तुम खुद ही क्यों नहीं खोलते?
नहीं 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 तुम खोलो बिस्मिल्लाह करके। <laughs> मुझे तो कुछ इख्तलासा हो रहा है।
अच्छा लाओ दो,
लेना सलीम मियाँ, देखो जरा रकम कितनी है। अरे किधर गया मेरा चश्मा?
लो पढ़ो।
अरे क्यों, क्या बात है सलीम मियाँ? महमूद भाई का तार है, भाभी जान कल शाम की ट्रेन से आ रही हैं। ए लोगो, अरे लोगो, अब मैं अपने दिल को कैसे संभालूं? अरे मुझे पकड़ो, मुझे पकड़ो, मुझे चक्कर आ रहे हैं, मुझे चक्कर आ रहे हैं, मुझे चक्कर आ रहे हैं।
अरे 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 क्या हुआ इन्हें? अरे। सफ़ा नंबर 117। मानी याद कीजिए।
दस्तक,
दरवाज़ा खटखटाना।
शेख चिल्ली,
एक फर्जी किरदार जिसके हिमाकतों के किस्से मशहूर हैं, ख़याली पुलाव पकाने वाला।
मुअम्मा,
पहेली, उलझी हुई बात।
कूकदार खिलौना,
चाबी से चलने वाला खिलौना।
मंसूबा,
तदबीर, इरादा, मकसद।
ऐन वक्त पर,
ठीक वक्त पर।
इस्तीफा,
नौकरी छोड़ने की दरखास्त।
तजवीज़,
राय, सलाह।
घड़ौची,
लकड़ी का वो चौकटा जिस पर पानी के घड़े रखते हैं।
वज़े,
शक्ल सूरत, हुलिया, तौर तरीका।
मकरूज़,
कर्जदार।
इख्तिलाज होना।
दिल तेजी से धड़कना, दिल घबराना। सफ़ा नंबर 118।
सोचिए और बताइए।
एक, मुंशी जी तार के इंतजार में क्यों बेचैन थे?
दो, मुंशी जी को सात तारीख का इंतजार क्यों था?
तीन, मुंशी जी ने लॉटरी का टिकट खरीदकर क्या-क्या मंसूबे बना रखे थे?
चार, मुंशी जी की बीवी उनका मजाक क्यों उड़ा रही थी?
पाँच, तार की खबर सुनकर मुंशी जी पर क्या असर हुआ?
छह, मुंशी जी तार क्यों नहीं खोलना चाहते थे?
सात, मुंशी जी ने दस्तखत करने की जगह क्या लिख दिया था?
आठ, तार किसका था और उसमें क्या लिखा था?
नौ, इस ड्रामे में सबसे दिलचस्प किरदार कौन सा है और क्यों? सफ़ा नंबर 119।
खाली जगह को सही लफ्ज से भरिए।
एक, यानी मालूम भी है आज खाली जगह तारीख है, आज ही तो तार आएगा उस लॉटरी का।
दो, रास्ते में तार घर का कोई आदमी तो लाल खाली जगह पर नजर नहीं आया।
तीन, अच्छा तुम खाली जगह पकाते जाओ, मगर मैं तो हांडी देखूं।
चार, बैठे बैठाए आखिर ये खाली जगह आदमियों की सी बड़ी बातें बिला वजह तो नहीं हो सकती।
पाँच, मैं तो बाग के माली के लिए भी इस किस्म की खाली जगह मुनासिब नहीं समझता।
छह, नहीं तुम खोलो बिस्मिल्लाह करके, मुझे तो कुछ खाली जगह सा हो रहा है।
गौर कीजिए और लिखिए।
हर ज़बान में अल्फाज के कुछ ऐसे मजमुए होते हैं जिन्हें लफ्ज़ी मायने के बजाय दूसरे मफहूम में इस्तेमाल किया जाता है, जिनमें तब्दीली नहीं की जा सकती, उन्हें मुहावरा कहते हैं।
मुहावरा, ख़याली पुलाव पकाना।
मानी ऐसी बातें सोचना जो मुमकिन ना हो।
मुहावरा, ज़टें उड़ना।
मानी शेखी बघारना।
मुहावरा, नाक में दम करना।
मानी बहुत परेशान करना।
मुहावरा, सरखाना।
मानी बहस करना।
यहाँ दिए हुए मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
लिखिए।
ड्रामे की कहानी मुख्तसर तौर पर अपनी ज़ुबान में लिखिए। सफ़ा नंबर 120। अमली काम।
इस ड्रामे को अपने उस्ताद की मदद से स्कूल में स्टेज कीजिए।
गौर करने की बात।
ड्रामे में काम करने वालों को किरदार कहते हैं और दो किरदारों के दरमियान होने वाली बातचीत को मुकालमा कहते हैं।
अभी आप सुन रहे थे Apni Zaban भाग एक का अठारहवां सबक। इसके बाद सबक उन्नीस आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.